हलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू ग्लोबल ऑनलाइन, दिस इस अंकीता सूद, आज हम डिस्कस करेंगे ICT का एक बहुत ही साधा इंपोर्टन टॉपिक जहां से श्योर है कि क्वेशन एक्जाम में पूछा ही जाएगा, इस टॉपिक का नाम है मेमरी हिरारिकी, आप सभी स्टूडेंट्स को पता है कि मेमरी किसलिए यूज होती है ताकि हम किसी चीज को, किसी सॉंग को, किसी भी डेटा को स्टोर कर सकें, अब मेमरी की क्या रेंज होती है, कैसे वो इंटर्नली काम करती है और क्या इसकी हरारिकी होती है, यहां से exam में question आते हैं so important और previous year questions को ध्यान में रखते हुए शुरू करते हैं आज के session को इस examination को qualify करने के लिए paper 1 पर major focus रखेगा क्योंकि easily यहां पर 100 में से 80 plus score करके आप अपना selection पक्का कर सकते हो so आपके paper 1 के best preparation के लिए complete course हमने launch किया है जहां पर daily live lectures के साथ हम exam से पहले आपका पूरा syllabus cover करवाने की surety देते हैं students Hindi English दोनों languages में यह live lectures आपको मिलेंगे जहां पर सबसे पहले आपके सारे concepts clear करवाय जाएंगे उसके साथ ही same topic पर अगले दिन MCQs and previous year questions प्रेक्टिस करवाय जाएगी ताकि easily concepts के साथ साथ आपको यह भी पता चल जाए कि कैसे questions examination में पूछे जाती है recorded lectures भी आपको मिलेंगे topic wise practice MCQs है साथ ही full syllabus notes है जिसकी खास बात यह है कि इसको आसानी से आप अपने mobile phone में भी download करके पढ़ सकते हो full syllabus mock test है जिसमें से जरूर hazardous questions आएंगे 2000 plus MCQ question bank है जो कि आपके final revision के लिए बहुँ जादा मदद करती है इसमें आपको previous year questions, repeated and most expected questions मिल जाएंगे वो भी explanation के साथ आपको सर्फ given numbers पर contact करना है और daily 9 p.m. live lectures के लिए global online app को जरूर डाउनलोड कीजिए इसमें store section पर जाने के बाद आपको search bar में course का नाम लिखना है इस course के overview क अच्छे से देखिए content पर click करोगे free videos भी available है mock test है and live lectures यहाँ पर आपको मिल जाएंगी यही एक ऐसा course है जो आपको guarantee के साथ साथ 100% selection की भी बात करता है इसके अलावा students आपको कहीं से भी कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है सिरफ given numbers पर contact कीजिए और इस course की पूरी जानकारी ले लीजिए content की और जिसमें हम बात कर रहे है memory की so students आप सभी को पता है कि memory humans में अगर बात करें तो हमारा भी दिमाग होता है हमारे पास भी memory होती है mobile की laptops, computer सब में memory यूज होती है memory simple language में बोलें तो ये क्या होता है ये होता है एक storage space हर एक device में एक storage space होता है जिसको memory बोला जाता है अब देखो जैसे हम market में कुछ लेने चाते हैं तो हम kilos के हिसाफ से चीजें खरीते हैं के हिसाफ से चीजें खरीते है दो किलो चार किलो इस तरह से है न वैसे ही जो computer system में memory होती है उसमें भी हमारे पास कुछ units होती है so you just in it paper 1 में एक sure question memory की units के हैरारी की से पूछा जाता है so यहाँ पर आप देख सकते हो units में पहला है byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte and yotabyte ठीक है so यह memory की various units होती है जो की बहुत जादा important होती है so अब देखो students इस में से सबसे smallest unit जो है वो होती है bytes exam में क्या होगा यह सारी statements आपके सामने लिखी होंगी जैसे bytes है फिर megabyte इस तरह से लिखी होगी आपको इनको एक sequence में arrange करना है smallest byte होती है और सबसे बड़ी जो है वो yotabyte है exam में लेकिन जरूरी नहीं है कि यह पूरा kilobyte, megabyte इस तरह से लिखा हो exam में questions आते हैं जैसे bytes को तो bytes से लिखते हैं kilobyte को kb, megabyte को mb, gigabyte को gb, tb, pb, eb, zb and yb इस तरह से यह sequence होता है तो आप इस sequence को याद रख लीजिए, बहुत important है ठीक है, अब देखो यह memory units exactly काम कैसे करती है इसका एक real life example बताती हूँ, आप चाहूँ तो साथ-साथ में check भी कर सकते हो ठीक है, देखो आप लोगों के mobile phone में कोई image है आप लोगों ने camera से कोई photo click की है तो उस photo की details में जब जाओगे, properties में जब जाओगे तो वहाँ पर उसका size लिखा हो सकता है, let's say 20 kb ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि यह इसका size है हमारी image ने memory कितनी capture की है यह उसका size हमें बताता है, ठीक है वहीं दूसरी तरफ अगर मेरे phone में कोई video है जिसका, जिसकी length एक से दो मिनट है तो उसका size में भी यह हो सकता है 20 to 25 mb वहीं हमारे mobile में अगर दूसरी कोई video है जिसका size, let's say, 8 से 10 मिनट के बीच में है तो उसका size हो सकता है 40 से 45 mb यह मैं random numbers यूज़ कर रही हूँ, ठीक है तो यह होता है size कि किस length की video ने कितना space capture किया हमारे phone में, वो memory units ही हमें बताती है यहाँ तक आपको clear है तो यह sequence याद रखना है सबसे चोटा bytes, kilobytes, megabytes, gigabytes, gigabytes, terabytes जादा से जादा exam में इसी level तक पूछे जाते हैं फिर भी आपको याद रखना है sequence में इसको याद रखना exam में पूछा जाता है कि smallest से largest की और जाना है ओके, सो यह थी units की बात I hope यहाँ तक clear है यहाँ तक कोई doubt है तो आप हमें comment कर सकते हो मैं definitely आपकी help करूँगी और इसके अलावा students अगर आप चाते हो कि इसी तरह की series जिसमें की smart tricks के साथ मैं आपको repeated concepts clear करवाऊं जल्दी जल्दी से तो आप मुझे comment कीजिए या कोई particular topic है जिस पे आप चाते हो कि मैं video लेकर आउं तो भी आप मुझे comment कीजिए मैं definitely आपके request को पूरा करूँगी so देखो यहाँ पे लिखा है computer memory hierarchy looks like pyramid structure that is used to describe the differences among memory types so memory के जो different types होते हैं उनको यहाँ पे present करने के लिए pyramid structure के रूप में memory को बताया जाता है it separates computer memory based on hierarchy so levels होते हैं अभी यहाँ पे जाओगे five levels हैं तो confused हो जाओगे यहाँ पे in pyramid structures के help से आप easily concept समझ सकते हो ठीक है so सबसे पहले हम इस उपर वाले section को देखते हैं यहाँ पे लिखा है increasing order of access time ratio ठीक है तो सबसे छोटा जो होता है memory unit में सबसे छोटी चीज जो होती है वो होता है register तो यहाँ पे लिखा है देखो register memory यह memory के types होते हैं ठीक है register memory यह होता है हमारे पास level 0 यहाँ पे जो मैंने बात की थी level 0 CPU registers ठीक है तो यह level 0 होता है so registers are present inside the CPU CPU आप लोगों को पता है कि CPU के अंदर registers होते है as they are present inside the CPU they have least access time इन चीज़ों को ज़्यादा detail में जाने की जरूरत नहीं है बस आप इतना याद रख लीजिए कि सबसे छोटा चीज जो होती है वो होती है register memory ठीक है यह CPU के अंदर होती है and यह KB में ही काम करती है कि यह भी मतलब kilobytes के साथ काम करती है दूसरे level पे यानि कि level 1 पे आता है हमारे पास cache memory इसको कुछ लोग cache memory बोलते है cache memory बोलते है वो depend करता है issue कोई भी नहीं है ठीक है so यह level 1 है इसमें क्या करते है हम program के कुछ segments को store करते है और यह megabyte के साथ काम करता है ठीक है अब आता है next main memory magnetic disk main memory जो है यह हमारी primary memory होती है mobile phone खरीदते हो तो आप हमेशा पूछते हो न किसकी main memory कितनी है तो वो primary memory होती है जो कि पहले से हमारे mobile में होती है एक होता है inside memory एक होती है outside memory जिसको कि external memory बोलते है जो हम लोग memory card अपने mobile में याड़ करते है तो यहाँ पर primary memory जो पहले से हमारे mobile में होती है laptop में होती है वो होती है main memory ठीक है यह जो है यह generally GB में काम करती है एक-एक step उपर हमारे है जैसे देखो यहाँ पर था सबसे छोटा bytes, फिर KB, फिर MB, फिर GB ठीक है वैसे यहाँ पर देखो bytes में कुछ नहीं होता पहले KB, फिर MB, फिर GB उसके बाद आता है हमारे पास magnetic disks ठीक है magnetic disks जो है यह हमारे पास level 3 है इसको हम बोलते है secondary storage secondary storage यानि कि यह add करना compulsory नहीं होता किसी को जरूरत है तो add करो नहीं है तो मत करो जैसे हम अपने mobile phone में memory cards को add करते हैं जो हमारे पास secondary memory है इसका best example होता है magnetic disk, डायरेक्ली यहाँ पर यह example लिखा हुआ है और यह जो भी चीज़ें store करता है इसका highest level TV होता है terabyte होता है and last level, level 4 है magnetic tape जिसको कि tertiary storage बोलते है so यह क्या होती है magnetic tape, tertiary storage का best example है यह basically removable devices होती है जिसको हम remove करें add करें वो हमारी choice है वो कि इसका size depend करता है user के requirement पे so I hope यहाँ तक कि जो levels हैं आपको बिल्कुल clear हो चुके हैं ठीक है, यहाँ पे देखो यह दोनों charts में जादा कोई difference नहीं है देखो, register memory cpu registers यह दोनों एक ही चीज़ है confused नहीं होना कि register memory और cpu registers अलग है cache memory इसका एक example है जो लिखा है sram ठीक है, यह cache memory का example लिखा है उसके बाद main memory main memory उसका example है dram magnetic disk magnetic disk इसका example है disk storage okay, last आता है optical disk और magnetic tape यह दोनों इसी के equal है इस तरह से okay, so यहाँ पे भी लिखा है देखो यह दोनों level 4 पे काम करते है so total हमारे पास 5 levels होते हैं memory के, सबसे important यह वाला sequence याद रख लीजिए and एक यह वाला sequence याद रख लीजिए so अगर आप लोग हर एक चीज समझ चुके हो आपने हर एक चीज को note कर लिया है तो congratulations आपके 4 marks बिलकुल पक्के हो चुके है आज की वीडियो के बाद यह मैं आपको guarantee के साथ बहुती हूँ so I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई है इसी तरह की lecture series चाहते हो तो comment करके मुझे बताईए so thank you so much for watching this video and I wish you all the way